मीन राशी वालों से दोस्ती करने से पहले जान लो ये पांच बाते हैं नहीं तो हाथ लगेगा सिर्फ धोका, मीन राशी का कड़वा सच और आज मैं आपको मीन राशी से जूड़ी ऐसी पांच बातों के बारे में बताने जा रही हूँ जिनने यदि आपने जान लिया, तो समस्त लिजे आपने मीन राशी वाले व्यक्तियों के अचार, व्यवहार, सोभाव के उपर PSD कर ली है तो आईए जानते हैं कौन सी है वो पहली बार जिसे जानना आपके लिए बहुती अवशक है जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, मीन राशी के स्वामी देव गुरु भ्रसपती होते हैं, जो कि ज्यान के कारक देव हैं ऐसे में आपको ये बात तो भली बाती जान लेने चाहिए, मीन राशी वालों में ज्यान की मात्रा परिपूंटा से पाई जाती है और यदि आप चाहते हैं मीन राशी के जातकों से सदेव आपकी मितरता बनी रहें, तो आपको चाहिए कि मीन राशी के जातकों के साथ कभी भी जूटा दिखावा ना करें कौन सच्चा दिखावा कर रहा है और कौन जूठा दिखावा कर रहा है ऐसे में यदि आप मीन राशी वाले जातकों के साथ जूठा दिखावा करते हैं तो ये पल भर में उसको पढ़ लेते हैं और जूठा दिखावा करने वाले व्यक्ति से धीरे धीरे कब दूर हो जाते हैं सामने वाले व्यक्ति को पता ही नहीं चल पाता ऐसे में आपको चाहिए कि मीन राशी वाले जातकों के सामने कभे भी जूठा दिखावा ना करें दोस्तों मीन राशी के स्वामी देव गुरु भरस्पती होते हैं जो की ज्यान के कारक देव हैं ऐसे में आप सदेव देखेंगे कि यदि कोई जातक मीन राशी वालों के साथ मुर्खता पूर्वक विभार करें तो ये इनेक कताई बरदाश नहीं होता जी हां मीन राशी वाले जातक 32 सहनशील और ज्यान वर्थक बातों को पढ़ने वाले होते हैं और ऐसे में यदि कोई विक्ती इनसे मुर्खता पूर्ण विभार करें तो ये पल भर में उस विक्ती से पल्ला जाड़ लेते हैं और सामने वाले विक्ति को लगता है कि मीन राशी वाले जातक ने मुझे दे दिया है धोका। इसलिए यदि आप चाहते हैं मीन राशी के जातकों के साथ सदेव आपकी मितरता बनी रहें। तो आपको अपने शब्द कोश और वाणी पर लगाम रखकर ही इनसे वारतालाप करनी चाहिए। जीवन में कभी नहीं देखनी को मिलेगा विवहार संबंदित धोका। तीसरी स्थिती अनुसार मीन राशी की लोगों के लिए सर्वोपरी होता है इनका आत्म सम्मान। कितनी ही घनिष्ट मितरता क्यों न हो ये धीरे-धीरे करकर आपसे मितरता दूर कर लेते हैं। बैमानी करें। उसे कताई बरदाश नहीं करतें। फिर वो चाहे व्यक्ति इनका कितना ही घनिष्ट मितर क्यों न हो। ये लोग पल भर में पल्ला जाड़ लेते हैं। और इनमें पाई जाने वाले एक और विशेष्टा ये भी हैं। कि ये आपको फिल भी नहीं होने देंगे। कि ये आपसे कब दूर हो गए और क्यूं हो गए। और आप सिर्फ सोचते रह जाएंगे कि आखिर हुआ क्या था। और अंतताह आप मन ही मन ये सोचते रहेंगे। कि मीन राशी वाले जातक धोकेबाश होते हैं। किन्तो सत्यता का ग्यान आपको प्राप्त हो ही नहीं पाता। किसी प्रकार का दिखावा नहीं कर पाते। ऐसे में यदि आप चाहते हैं कि मीन राशी के जातकों के साथ सदेव आपकी मितरता बनी रहें तो इनकी अंतर आत्म को पहचानने का प्रयास करें। आपको भली भाती पता चल जाएगा कि ये लोग आपसे कितना प्यार करते हैं। बाहरी दिखावी की अपेक्षा आप लोगों को इन व्यक्तियों से नहीं करने चाहिए। बाहरी दिखावी की अपेक्षा करने वाले व्यक्ति अक्सर यहीं सोचते रह जाते हैं कि मीन राशी के जातक धोके बाज होते हैं। जबकि आप चाहें लाग कोशिश कर लें किन्तु ये फिर भी आपको जूटा दिखावा नहीं दिखा पाएंगे। तो दोस्तो ये हैं वे पांच बातें जिनने यदि आपने जान लिया। तो आपको मीन राशी के जातकों से जीवन में कभी भी नहीं देखने को मिलेगा धोका। इसी के साथ ही दोस्तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिष्टेदारों के साथ शियर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बैल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहल से की, धनेवाद दोस्तों